नमस्कार आप देख रहें नियूस पी यार और मैं हूँ आपके साथ जोती सनहार देखे एक बार फिर से CM नितीज जो हैं वो सची वाले पहुँच गए हैं अचानक से निरिक्षिन के लिए CM नितीज सची वाले पहुँचे जिसके बाद अधिकाडियों में हरकंप मच गया दरसल आपको बता दें कि इससे पहले लगाताद बीती दिनों के अगर हम बात करें तो CM नितीज जो हैं हो सची वाले हो विश्व सरया भवन हो या फिर अचानक से वो पहुच रहे हैं और पहुच कर निरिक्षिन करने लग जा रहे हैं यह देख रहे हैं कि अधिकाडी जो हैं वो वक्त पर आ रही है या नहीं समय से काम हो रहा है या नहीं सुबह सुबह अचानक से CM नितीज जो हैं वो बुड़ानी सची वाले में पहुचे हैं और आधा गंटा वहाँ पर अपने ओफिस में वक्त भी बिताया है बता दें कि अधिकाडियों का निरेक्षिन करने के लिए अचानक से CM नितीज जो हैं वो इस इन वक्त इंदिनों एक्षिन में नजर आ रहे हैं और अचानक से पहुच रहे हैं वहीं आपको ये भी बता दे किसी अमने तीश से जब इन निरेक्षिनों को लेकर के सवाल किया गया था कि कितने दिन वो इस तरीके से पहुँचने वाले हैं कब तक वो ऐसे निरेक्षिन करने वाले हैं जिस पर उन्हों है बताया था कि वो हफते में तीन दिन निरेक्षिन क अचानक से आज उनका कोई प्लान सची वाले आने का नहीं था और अचानक से जो है सुबह सुबह सेम नितीश जो है वो सची वाले पहुँच गए जिसके बाद अधिकारियों में हर कंप मच गया हर बड़ी में सवी अधिकारी वहाँ पहुचे आपको बता दे कि वहाँ पहुचने के बाद मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने आधे घंटे का वक्त भी बिताया और वहाँ पर वक्त बिताते हुए हर चीज का जाइजा लिया है लगातार जो है मुख्यमंत्री नितीश कुमार इन दिनो एक्शन मोड में नज़र आ रहे हैं लगातार एक्शन मोड में वो काडियों को करते नज़र आ रहे हैं कभी भी ऑन्द स्कॉट पहुच जाते हैं कभी भी कहीं पर भी वो पहुच जा रहे हैं और ऐसे में पहुच कर जांच कर रहे हैं कि सब चीज तरीके से खो रहा है या नहीं अधिकारी वह पहुंद के रहे हैं और ऐसे ही एक्शन मोड में सिम नितीश भी है जो इन दिनों लगातार ने रिंटीशं कर रहे हैं सिरी के जोपी अपने इट है वो लोकातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं आसे ही खबरों के लिए बनी रही है